हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का राजस्थान एकेडमी पर। मैं वरुण सिंह आप सभी लोगों के साथ में, जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं, लगातार विभिन्न प्रकार की प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए आप सभी लोगों के साथ में जुड़ा हुआ हूं और आप सभी लोगों को विभिन्न प्रकार की प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए गणित और विज्ञान पढ़ाने का कार्य कर रहा हूं। जैसा कि आप लोग जानते हैं, एलडीसी एग्जाम के लिए हमने 100% कोर्स आपको मैथ्स और साइंस का फ्री ऑफ कॉस्ट करवाया था। उसी प्रकार से अब आगे एक नई भर्ती आ रही है, पटवारी भर्ती, और इस भर्ती को लेकर के जैसा कि आप लोगों ने देखा, हमारे यूट्यूब चैनल को आपने प्यार दिया, तो अब आप लोग जो है इस भर्ती के लिए भी हमारे साथ जुड़ना चाहते हैं। तो आप लोगों के जो है अलग-अलग प्रकार के डाउट्स पूछ रहे थे आप, उन सभी डाउट्स को मैं इस, इस वीडियो के माध्यम से आज कंप्लीट करने वाला हूं। यकीन मानिए, अगर आपने आज ये वीडियो देख लिया तो आपके फॉर्म फिल करने से लेकर चयन होने तक का जितने भी प्रकार के बीच में जो भी प्रोसेस है, जो भी आपकी समस्याएं हैं, सब कुछ समाप्त हो जाएगी। तो प्लीज एक बार जो है इस वीडियो को शांति से पूरा देख लीजिएगा। हाँ, आप चाहे तो इसकी स्पीड बढ़ा सकते हैं, दो की स्पीड में देखें, डेढ़ की स्पीड में देखें, जैसा भी आपकी इच्छा है। ठीक है, उम्मीद है आप सभी लोग स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे और पढ़ाई में व्यस्त होंगे। चलिए देखते हैं हमारे पटवारी भर्ती प्रतियोगी परीक्षा को पूरा अच्छे से एनालिसिस। बेसिकली देखिए, पटवारी भर्ती प्रतियोगी परीक्षा जो है 2024 के अंदर कभी भी इसका नोटिफिकेशन जारी हो सकता है और 2025 में जो है इसका एग्जाम होने की संभावना है। जैसा कि हमारे जो rsmssb board है, यानी अधीनस्थ बोर्ड है, उनके द्वारा उसके जो अध्यक्ष है उन्होंने बताया है कि हम इस एग्जाम को मार्च या फिर फरवरी 2024 के अंदर, यानी लगभग जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल का टाइम इन्होंने माना है। इसका मतलब सीधी सी बात है कि 2024 में नोटिफिकेशन आ जाएगा। अब हमारे पास में समय कितना है, तो छह महीने और आगे के तीन चार महीने और माने तो लगभग एक साल ही हमारे पास अब रहा है। तो हमें अच्छे से इसकी तैयारी करनी होगी। इसीलिए आज ही आप समझ लीजिएगा किस प्रकार से तैयारी करनी है और तैयारी में लग जाइएगा। तो देखिए, आज हम सबसे पहले इसके अंदर बात करेंगे कि भाई आपके जो है इसका नोटिफिकेशन जो है कब तक आ सकता है, पद इसके अंदर कितने आएंगे, योग्यता क्या रहेगी, आयु क्या रहेगी, सीईटी में आपको कितने नंबर लाने हैं वो भी आपका डाउट रहता है, पेपर पैटर्न क्या है और syllabus क्या है, ये संपूर्ण जानकारी आपको बताने वाला हूं। आपको बता दूं कि जो न्यू पैटर्न की पटवारी भर्ती प्रतियोगी परीक्षा हुई थी उसके अंदर भी राजस्थान एकेडमी ने जो है विद्यार्थियों का सिलेक्शन करवाया है। आज उन विद्यार्थियों को जो है आप हमारे यूट्यूब चैनल पर शॉर्ट्स के अंदर उनके वीडियोस अवेलेबल है। इसके अलावा टेलीग्राम पर कई वीडियो जो है विद्यार्थियों के हम शॉर्ट्स डाल देते हैं। इसके अलावा हमने कोई इसका जो है अलग से मार्केटिंग के लिए कोई और प्रोग्राम नहीं कर रखा है। देखिए, सबसे पहले ये देख लीजिए, ऑफिशियल ट्वीट है आलोक राज जी, आलोक राज जी जो है उनके द्वारा खुद किया गया था कि आगामी पटवारी परीक्षा सीईटी बेस्ड होगी। सबसे पहली बात तो ये आपका यहाँ डाउट क्लियर हो गया। अब सीईटी बेस्ड होगी, इसका मतलब जो सीईटी 2024 आ रहा है उसको हमें हल्के में नहीं लेना है और उसको बहुत अच्छे से तैयार कर लेना है। और उन्नीस वैकेंसीज जो है वो है और परीक्षा फरवरी या मार्च 2025 में कराने का प्रयास है। प्रयास है मतलब सीधी सी बात है, अप्रैल मई तक तो एग्जाम हो ही जाएगा। अगर वहीं तक का सोच रखा है तो उससे आगे एक दो महीने और आगे पीछे हो जाता है, ज्यादा फर्क नहीं पड़ेगा। तो सीईटी बेस होगा और सीईटी भी कौन सा, ग्रेजुएशन वाला। तो सबसे पहले यहां पर आपको क्या कर लेना है, सीईटी ग्रेजुएशन के अंदर आपको जो है 40% मार्क्स कवर कर लेने हैं। तो सीईटी भी कौन सा, ग्रेजुएशन लेवल वाला, ठीक है, हाँ, ट्वेल्थ लेवल के भरोसे मत रहिएगा। तो ग्रेजुएशन लेवल का जो है उसके अंदर क्या करना है आपको, 40% और अन्य जो है उनके 35%। तो हम ये कह सकते हैं ऑलमोस्ट सभी विद्यार्थियों को, यानी देखो भाई जनरल ओबीसी का 40% है, एससी एसटी के लिए 35%, तो ऑल ओवर हम ये माने तो 40% एक तरह से जो है हर विद्यार्थी को अब ला देने हैं, ठीक है। अब 40% जैसे ही मार्क्स आ गए आप इस पेपर को दे पाएंगे। अब पेपर दे पाएंगे तो ऑब्वियस सी बात है, देखो हमारे यहाँ पर क्लियर हो गया है भाई, सीईटी बेस है, ग्रेजुएशन में 40% लाने हैं, तो पद कितने हैं, उन्नीस सौ तिरसठ है। अब बात करें अगर आयु की और योग्यता की, तो योग्यता सीधी सी बात है, सीईटी ग्रेजुएशन लेवल के अंदर है तो आपके पास ग्रेजुएशन होनी चाहिए। साथ में अब जो है राजस्थान के हर लगभग एग्जाम के अंदर आरएसआईटी मांग लिया जाता है, पटवारी में भी है, तो आपको जो है आरएसआईटी का सर्टिफिकेट होना चाहिए। अगर आरएसआईटी का सर्टिफिकेट नहीं है, आप थर्ड ईयर के अंदर है, तो अभी ही जो है आरएसआईटी भी शुरू कर दें और तैयारी भी शुरू कर दें, क्योंकि थर्ड ईयर वाला विद्यार्थी जो होगा वो फॉर्म फिल कर सकता है, क्योंकि हर प्रतियोगी परीक्षा के अंदर अब जो है फाइनल ईयर में जो विद्यार्थी होता है वो फॉर्म फिल कर सकता है और उसका जब चयन हो जाता है तो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के समय उसे फाइनल डिग्री चाहिए होती है। इसलिए अब जो है थर्ड ईयर वाला विद्यार्थी भी तैयारी करे तो कोई समस्या नहीं है। अगर उम्र की बात की जाए तो ग्रेजुएशन लेवल की भर्ती है, इसलिए इसके अंदर जो है आपसे 21 वर्ष, कितनी, 21 वर्ष की उम्र जो है मिनिमम मांगी जा सकती है, ठीक है। तो आप 21 वर्ष जो है हो जाने चाहिए आपकी एज, तो आप इसकी तैयारी में अभी से लग जाइए। तमाम प्रकार के जो छोटे मोटे डाउट है, पद वगैरह आपको जो है क्लियर हो गए होंगे। अब हम बात करते हैं इसके Exam Pattern की और एग्जाम Syllabus की, ठीक है। देखिए और भी लास्ट में कुछ रहा होगा तो बता दूंगा मैं अभी, है ना। अब देखिए, अब बात करते हैं Exam Pattern की। Exam Pattern जो है आप लोग सभी जानते हैं, लास्ट भर्ती से ही इसको चेंज किया गया, यानी जो 2019 वाली भर्ती थी उसी के बाद में ये पैटर्न चेंज हुआ है। उससे पहले जो है पटवारी का पूरा का पूरा Syllabus एक तरह से ये कह सकते हैं कि मैथ्स के विद्यार्थियों के अकॉर्डिंग था, लेकिन अब जो है थोड़ा बहुत हम ये कह सकते हैं मिक्सअप हो गया है, है ना। क्यों मिक्सअप हो गया है तो देखिए, पहला पोर्शन इसके अंदर आता है general science, history, polity, geography of India, general knowledge और करंट अफेयर्स। तो जनरल साइंस और इसके अलावा हिस्ट्री, पॉलिटी, ज्योग्राफी, ये सब इंडिया के अकॉर्डिंग और करंट अफेयर्स वगैरह ये, ठीक है। और ये कितने नंबर का आता था तो अप्रोक्स इसका वेटेज रहता था 25 का, ठीक है। और क्वेश्चन कितने आते थे तो इसके क्वेश्चन आते थे 38 और टोटल मार्क्स कितना आता था तो 76, यानी कि हर क्वेश्चन 2 नंबर का, ठीक।
फिर इसके बाद देखिए दूसरा पोर्शन आ जाता है हमारे पास geography, history, art and culture और पॉलिटी, इसकी राजस्थान की, ये राजस्थान के रेस्पेक्ट में बात की जा रही है। इसका अप्रोक्स वेटेज था कितना, 20%, और इसमें नंबर ऑफ क्वेश्चन रहते थे आपके 30 और 60 मार्क्स टोटल। क्लियर, ये राजस्थान वाला पोर्शन है। इसके बाद में जनरल हिंदी और इंग्लिश वाला पोर्शन जो कि आपके 15% वेटेज रखता था और 22 क्वेश्चंस आते थे इसके, ठीक है, और 44 नंबर का ये। इसके बाद में चौथे नंबर पर आ जाता है सबसे हाईएस्ट वेटेज अगर कहें या हाईएस्ट मार्क्स कहें तो मेंटल एबिलिटी, रीजनिंग और बेसिक न्यूमेरिकल एफिशिएंसी वाला पोर्शन जो कि 30% वेटेज रखता है, 45 क्वेश्चंस आते हैं और 90 नंबर का। 300 में से 90 मार्क्स का जो है आपके रीजनिंग और बेसिक न्यूमेरिकल एफिशिएंसी का मतलब है बेसिक मैथमेटिक्स, ठीक। और पांचवा पोर्शन इसके अंदर है बेसिक कंप्यूटर का, और बेसिक कंप्यूटर का 10% वेटेज था, 15 क्वेश्चन आए थे और 30 नंबर के, ठीक। तो इस प्रकार से हमें यह पता चल गया कि हमें जो है 150 क्वेश्चन आने वाले हैं और 300 नंबर के रहेगा, यानी कि हमें जो है अब इसके अंदर सबसे अगर पहले देखें तो ज्यादा तैयारी हमारी होनी चाहिए रीजनिंग वाले पोर्शन की, यानी जो चौथे नंबर पर है आपके पास वो ज्यादा तैयार होना चाहिए। रीजनिंग वाला पोर्शन 90 नंबर का है तो 300 में से 90 मार्क्स अकेले जो है रीजनिंग आपका रखती है। तो आपको क्या करना है, इस रीजनिंग को जो है अभी से ही पढ़ना शुरू कर दीजिए, क्योंकि रीजनिंग के अंदर जितनी ज्यादा प्रैक्टिस करते जाओगे उतना अच्छा होगा। अब क्या करें, जो अभी मैं आगे syllabus में टॉपिक्स बताऊंगा उस टॉपिक के आप न केवल राजस्थान के पीवाईक्यूज बल्कि आप एसएससी लेवल तक के जो एसएससी एग्जाम के अंदर पीवाईक्यूज आए हैं वो भी करें। क्यों? क्योंकि जो राजस्थान के अंदर चाहे रीजनिंग का पेपर हो, चाहे इंडिया लेवल का जीके हो, चाहे मैथ्स हो, साइंस हो, ये सभी क्वेश्चंस जो है बाहर से ही उठाए जा रहे हैं अदर अदर एग्जाम से, ठीक है। तो आप जो है आपके एसएससी एग्जाम को तो जरूर फोकस करें, उसके एमटीएस है, सीएचएसएल है, सीजीएल है, उसके अंदर आए हुए क्वेश्चंस को आप जरूर एक बार ट्राई करें। अगर उतना लेवल आपको आ गया तो फिर राजस्थान के अंदर आपके 90 मार्क्स का जो पोर्शन है उसमें 90 पूरा ला सकते हो आप। इसके बाद में आपके पास में है देखिए सेकेंड वेटेज हाईएस्ट जो है वो है आपका हिंदी और इंग्लिश का। अरे आप कहेंगे कि भाई इंडिया जीके का है उसका है, मैं सब्जेक्ट के रेस्पेक्ट में बात कर रहा हूं, केवल अकेली रीजनिंग पढ़ के 90 नंबर आ रहे हैं, केवल हिंदी और इंग्लिश पढ़ करके है ना आप जो है टोटल 44 नंबर ला सकते हैं। तो दो सब्जेक्ट हिंदी और इंग्लिश, जिसमें करंट अफेयर्स का भी कोई लेना देना नहीं, कोई चेंज होने वाली बात भी नहीं। हिंदी के अंदर विलोम शब्द वो के वो ही रहेंगे, इंग्लिश के अंदर वोकैब वो जो है आप तैयार करनी है, एस एम टॉट जो है सिनोनिम्स वगैरह ये सब सेम चलते हैं, कोई वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन वगैरह में थोड़ी फर्क आने वाला है। तो ये पोर्शन आप तैयार करिए अभी से। अब वैसे भी हिंदी इंग्लिश जो है लैंग्वेज है, ये आपको एक दिन में दो दिन में नहीं सीख पाओगे, इसके लिए आपको समय देना पड़ेगा। रीजनिंग है तो आपको कम से कम 4-5 महीने 6 महीने पढ़नी पड़ेगी, कंटिन्यूअसली एग्जाम्पल सॉल्व करने होंगे, तब आप इसको सीख पाएंगे। तो इसके ऊपर आप फोकस करिए अभी से, है ना। इसके बाद में आप जो है अपने किसके ऊपर फोकस कर सकते हैं, पांचवें नंबर के पॉइंट के ऊपर। सर जीके पर क्यों नहीं आ रहे? आऊंगा जीके पर भी। पांचवें नंबर का पॉइंट है बेसिक कंप्यूटर, जो आपके 30 नंबर कवर करता है। कितने नंबर कवर करता है? 30 नंबर कवर करता है। तो हमने ये मेजर तीन पोर्शन देखे जो आपके ना ही तो करंट अफेयर से संबंधित है, ना ही आपके किसी प्रकार का चेंज होने की संभावना है, और ना ही इसके अंदर जो है कोई ऐसी वो हेडेक है कि ये कल को चेंज हो सकता है या किसी स्टेट का इसके ऊपर कोई फर्क पड़ेगा या किसी और का, कोई किसी पे कोई फर्क नहीं पड़ता। ये रीजनिंग, हिंदी, इंग्लिश और कंप्यूटर ऐसी सब्जेक्ट है जिसके अंदर आपको जितना पढ़ते रहोगे उतना अच्छा रहेगा, क्योंकि इस सब्जेक्ट के अंदर ना ही तो जो है कोई आप ये कह सकते हैं कि ये क्वेश्चन आउट ऑफ syllabus है, ये है, किसी के भी बारे में कंप्यूटर में किसी की भी फुल फॉर्म पूछी जा सकती है। तो इसके लिए हमें क्या करना होगा, प्रैक्टिस की जरूरत होगी, है ना। तो इस कंटेंट को आप बहुत अच्छे से तैयार करें इन तीनों को। अब इन तीनों के मार्क्स आप जोड़ेंगे तो देखिए कितने होते हैं, 120 और 164 नंबर। बताइए 300 में से 164 नंबर का वो पोर्शन आ रहा है जो आप अभी से तैयार कर सकते हो कंटिन्यूअसली, और इसके अंदर जितना तैयार करते जाओगे उतना आप जो है 100% एक्यूरेसी की ओर बढ़ते जाओगे। तो 164 नंबर जो है हमारे पास कवर हो सकते हैं 300 में से, किन इन चार सब्जेक्ट को पढ़कर, हिंदी, इंग्लिश, कंप्यूटर और रीजनिंग। और बड़ी अच्छी बात यह है कि न केवल ये पटवारी में काम आएंगे, ये आपके सीईटी में काम आ जाएंगे, एसआई भर्ती में काम आ जाएंगे, आरएएस के प्री एग्जाम में काम आ जाएंगे। इसके अलावा आप राजस्थान की और भी कोई भर्ती आएगी अन्य, उन सभी के अंदर जो है ये आपके काम आ जाएंगे सभी सब्जेक्ट। तो बताइए क्या हम 164 नंबर की तैयारी अभी से नहीं कर सकते? कर सकते हैं, आपको अभी से करनी पड़ेगी, ठीक है। अब आता हूं मैं जीके वाले पोर्शन के ऊपर, है ना। अब जीके वाला जो पोर्शन है अगर आप उसको ध्यान से देखेंगे तो उसके अंदर भी दो पोर्शन है, एक है आपका इंडिया लेवल का और एक है आपके राजस्थान लेवल का। अब राजस्थान के अंदर आप लोग जानते हैं कि जो है नया ज्योग्राफी अब पढ़ना पड़ रहा है, यानी अब जो है जिले वगैरह थोड़े से चेंज हो गए हैं। उसके अंदर कई विद्यार्थियों का टेंशन है, भाई अभी तक सरकार ने आंकड़े जारी नहीं किए। सही बात है, अभी तक ऑफिशियल राजस्थान सरकार की ओर से कोई जो है मैप वगैरह ऐसा कुछ आया नहीं है सामने। तो हम जो है जो भी टीचर्स लोग आपको पढ़ा रहे हैं उन्होंने क्या करा है कि भाई अपडेट जो है जैसे जैसे मिली है और जो भी योजनाएं वगैरह जो भी आपको भेजा गया, कमेटी ने जो रिपोर्ट दी वगैरह दी, और जो इधर उधर मैप जो है शिक्षा विभाग के द्वारा कोई दे दिया गया, और उनको देख करके वो कंटेंट आपका अपडेट करवाया जा रहा है। तो वो सही भी है, 90% से ज्यादा परसेंट तक तो है, ये मान सकते हैं 95%, 96% तक ये मान लीजिए कि जो टीचर्स पढ़ा रहे हैं अपडेटेड वही लगभग रहेगा। लेकिन उसके लिए मैं आपको रिकमेंड करूंगा अभी से कोई बुक वगैरह नहीं खरीदे, क्योंकि ऑफिशियली देखो पढ़ाया हुआ तो ऐसा है कि आपको याद रह गया तो ठीक है, नहीं तो आप बुक में से सही कर सकते हो। लेकिन आपने अगर बुक खरीद ली तो पैसे जाएंगे और वो बुक फिर आपके काम नहीं आएगी, इसलिए बुक कभी अभी जो है अपडेटेड वाली नहीं खरीदे किसी की भी। हाँ, थोड़ा सा एक बार सरकार का वेट करिए, फिर वो जो है ऑफिशियल हो जाए तब आप उसको शुरू कर देना। हाँ, अभी आप ये कर सकते हैं कि कौन सी कमेटी थी, ठीक है, राम लुबाया कमेटी, कमेटी थी, कब ये जो है अपनी घोषणा हुई, कब इनकी अधिसूचना जारी हुई, कब से ये प्रभावी हुए, कितने जिले बने हैं, कौन से जिले जो है किससे टूट कर बने हैं, जैसे अब सलूम्बर बना तो वो किससे टूट कर बना, इस प्रकार का क्वेश्चन आ सकता है। कौन से संभाग में कौन चला गया, कितने संभाग हो गए, ये बेसिक जानकारी इसको लेते रहिए। इससे क्या होगा, आपका एक जो है कॉन्फिडेंस बूस्टअप होगा। इसके बाद देखो पॉलिटी ऑफ राजस्थान के अंदर, अब पॉलिटी में भी देखो लगातार चेंज होता रहता है, तो आपको लगातार पढ़ते रहना पड़ेगा। जैसे राज्यपाल जो है देखो एकदम चेंज हो गए, सभी बोर्ड के लगभग जितने भी मतलब अध्यक्ष होते हैं अलग अलग, मानवाधिकार आयोग है, आरपीएससी है, वो है, वो है, जितने भी है ना, जैसे हमारा सूचना आयोग है वगैरह, इन सभी के निर्वाचन आयोग है, इन सभी के लगातार धीरे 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 आपने एक चीज देखी होगी कि सभी के अध्यक्ष और सदस्य वगैरह जो है फुलफिल किए जा रहे हैं, कहीं पर अध्यक्ष चेंज हो रहे हैं, कहीं पर कोई रिटायरमेंट हो रहा है, तो ये चीजें अब चल रही है। ऑब्वियस सी बात है, अब ये चीजें अगर चल रही है, अब नए राज्यपाल आए हैं तो हो सकता है ये भी कुछ चेंज करे, तो आपको जो है उसको क्या करना पड़ेगा, पहले स्टैटिक्स वाला जो पोर्शन है इसका है ना, बिल्कुल स्टेट वाला जो मतलब चेंज नहीं होता है पॉलिटी का, एक राजस्थान की पॉलिटी को पढ़ लीजिए, उसके बाद इसके अंदर जो भी अपडेट आता है वो आप एड ऑन करते रहिए। तो अभी से पढ़ोगे तो एक फायदा होगा, है ना। ये कितने मार्क्स का है, 60 मार्क्स का है। तो राजस्थान का आर्ट एंड कल्चर आप डेली रूटीन में लाना शुरू करिए। अब कैसे, जैसे कि अमावस्या है, है ना, अब अमावस्या हम क्या करते हैं उसी दिन पढ़ते हैं, बस आर्ट एंड कल्चर में पढ़ा पढ़, अरे ऐसे नहीं, डेली सुबह उठ के देख लो कि आज कौन सी तिथि है, और आज की तिथि के दिन कोई प्रोग्राम जो है त्योहार तो नहीं है, अगर है तो उसको आज के दिन बोलते रहो, फिर घर वालों को भी बताओ कि आज भाई ये है, है ना, आज ये तिथि है, आज ये महीना चल रहा है। ये आप मारवाड़ी में या हिंदी में या जैसे भी आप याद करना चाहे, अपने घर पर जब दैनिक बोलचाल की जो आपकी भाषा है उसके अंदर उसको यूज करिए, तो आपको धीरे धीरे याद होता रहेगा, बहुत अच्छा मजे से पढ़ने में मजा आएगा, है ना। जनरल साइंस के लिए जैसे जो टॉपिक दे रखे हैं उनके अपन अब बात करेंगे आगे। तो ये इसके अंदर जो है देखो भाई, ये जो तीन सब्जेक्ट है ना, इनको ये लास्ट वाला तीन पोर्शन, तीसरा, चौथा और पांचवा, ये आपका 164 का है, इसको आप अभी से तैयार कर सकते हैं। इसके अंदर जो टॉपिक है उनको तैयार करिए। ऊपर वाले पोर्शन के अंदर करंट अफेयर वगैरह के लिए आप न्यूज़पेपर डेली पढ़ते रहिए केवल, है ना। इनके लिए आप जो जीके वगैरह पोर्शन है उसको आप थोड़ा सा लेट भी तैयार करते हैं तो दिक्कत नहीं होती, क्योंकि याद करना होता है, याद हो जाता है, लेकिन ये प्रैक्टिस से आता है, तो इसको तैयार करो। अब देखो syllabus देख लेते हैं टॉपिक वाइज एक बार, तो थोड़ा सा और क्लियरिफिकेशन हो कि हमें एग्जैक्टली पढ़ना क्या है। जैसे इंडिया वाला पोर्शन है, अब इंडिया हिस्ट्री तो बहुत बड़ी है, उसके लिए तो विपिन चंद्र जी की किताब आती है, स्पेक्ट्रम आती है, उसके अलावा अलग अलग वैज्ञानिक जो है हमारे इतिहासकारों ने लिख रखी है वो किताबें आती है, पर्टिकुलर एक एक राज्य की भी किताब है। अब इतिहास की उतना थोड़ी पढ़ेंगे, नहीं पढ़ना है। तो हमें क्या पढ़ना है, देखो यहाँ पर यहाँ दे रखा है एक तो सीधा सा कि विज्ञान के अंदर सामान्य आधारभूत तत्व और दैनिक विज्ञान, मानव शरीर, आहार, पोषण, स्वास्थ्य और देखभाल। इसका मतलब सीधी सी बात है, जो विटामिन है, आहार पोषण का मतलब विटामिन के बारे में पढ़ लीजिए, है ना, इससे की कमी से कौन कौन से रोग होते हैं वो पढ़ लीजिए। इसके अलावा जो भी डिजीज वगैरह फैल सकती है उनके बारे में पढ़िए, सामान्य तत्वों के बारे में पढ़ लीजिए, जो नमक वगैरह आप घर पे यूज करते हैं उनके बारे में पढ़ लीजिए, खाने का सोडा कौन सा होता है, कपड़े धोने का सोडा कौन सा होता है, डिटर्जेंट क्या होते हैं, साबुन क्या होते हैं, सामान्य जानकारी आपको विज्ञान की होनी चाहिए। तो इसके लिए हमें कोई पीएचडी करने की जरूरत नहीं पड़ेगी, ये आप सामान्य जो है पढ़ सकते हैं और ये सब चीजें हमने पढ़ा दी है। विज्ञान तो हमने आपको पढ़ा रखी है, आप वही वीडियो देख लीजिए, आपका काम हो जाएगा। इसके बाद देखो हम जो है भारतीय संविधान, राजनीतिक व्यवस्था, शासन प्रणाली, संवैधानिक विकास, तो इसके अंदर आप पॉलिटी के जो है अनुच्छेद थोड़े बहुत जो भी इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट है उनके याद कर लीजिए। संवैधानिक विकास जो हुआ था उसमें कौन कौन से अधिनियम आए थे, क्या हुआ था, वो पढ़ना पड़ेगा, ठीक है, इतना ही पढ़ना है। इसके बाद में भूगोल की बात करें तो भूगोल के अंदर जो भी आपके है ना, जितने भी भाई देखो अभ्यारण्य के बारे में पढ़ लेना चाहिए, भौगोलिक आकृतियों के बारे में पढ़ लीजिए। इसके अलावा जो भी पर्यावरण के अंदर चेंज आ रहे हैं जैसे ग्लोबल वार्मिंग वगैरह है, इनके बारे में, हरित गैस क्रांति को, हरित गैस जो होती है वो कौन सी होती है, इनके बारे में आप पढ़ना शुरू कर दीजिए। क्लियर, बेसिक बेसिक जानकारी इंडिया लेवल की आपको रखनी है। तो इसके लिए आप जो है डेली न्यूज़पेपर पढ़िए, वहां से भी आप धीरे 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 कंटेंट तैयार होता जाएगा। सुप्रीम कोर्ट कौन से अनुच्छेद के अंदर है, कौन सी अनुसूची के अंदर है, और प्रीवियस ईयर के जो पेपर है उनको जरूर आप एनालाइज करिए। हमने आपको पूरा पटवारी का syllabus और पटवारी के जितने ओल्ड पेपर हैं वो लगभग 55 पेज की पीडीएफ हमारे Telegram channel Rajasthan academy Sirohi पर available करवा रखी है। तो आप RAJASTHAN ACADEMY SIROHI जो हमारा टेलीग्राम चैनल है, इस वीडियो के लिंक में जो है डिस्क्रिप्शन में भी लिंक दे रखा है, आप वहां से ज्वाइन हो जाइए, वहां तमाम प्रकार की आपको जो है सूचनाएं प्रोवाइड की जाती है। इसके बाद देखिए राजस्थान के अंदर बात करें तो राजस्थान का ये पूरा आ गया, जिसमें राजस्थान के प्रमुख व्यक्तित्वों के बारे में पढ़ना है, पर्यटन स्थलों के बारे में पढ़ना है, राजस्थान के धार्मिक आंदोलन, संत लोक देवता, संस्कृति विरासत, त्योहार, लोक संगीत, लोक नृत्य, लोक कला, चित्रकला, हस्तकला, ये सब, राजनीतिक एकीकरण, सामाजिक सांस्कृतिक। फिर ये देखो राजस्थान की प्रशासनिक व्यवस्था में राज्यपाल, विधानसभा, उच्च न्यायालय, राजस्थान लोक सेवा आयोग, जिला प्रशासन, ये पूरा ये जो पोर्शन है लोक नीति वगैरह वाला, ये पूरा पोर्शन मेरे द्वारा ही आप लोगों को अभी पढ़ाया जाएगा। बहुत शानदार तरीके से आपको पूरा पढ़ा दूंगा। और एक बार अगर आपने राजस्थान पॉलिटी हमने जितना कंटेंट लिखवाया वो याद हो गया तो आपको फिर कहीं पढ़ने की जरूरत नहीं पड़ेगी। फिर बात करते हैं राजस्थान के इतिहास की महत्वपूर्ण घटनाएं। देखो स्पष्ट लिखा हुआ है महत्वपूर्ण घटनाएं, तो इसका मतलब आपको राजवंश वगैरह इतना ज्यादा डिटेल में पढ़ने की जरूरत नहीं है, ऊपर ऊपर से हिस्ट्री आप जो है पढ़ लीजिए। यानी कि आप सीधी सी बात, अगर मैं इसका सॉल्यूशन दूं तो आप क्या करिए, दोनों के लिए है ना, ये वाले पोर्शन के लिए और ये वाले पोर्शन के लिए पीवाईक्यू जो है वो ज्यादा से ज्यादा करिए। क्या करिए, जो आपके पीवाईक्यूज है उनको ज्यादा से ज्यादा करिए। पीवाईक्यूज करने से आपको पता चल जाएगा कौन से टॉपिक से क्या क्वेश्चन पूछ रहे हैं, और फिर उस पीवाईक्यू की व्याख्या पढ़ लीजिए, वहीं से आपको जो है मैक्सिमम क्वेश्चन इन दोनों पोर्शन में मिल जाएंगे। क्लियर।
इसके बाद हिंदी के लिए तो आपको पता ही है राजस्थान की बोर्ड के अंदर नाइन टू टेंथ वाली किताब आती है, वो पढ़ लो या फिर किसी कहीं और से भी आप पढ़ सकते हो। वैसे बहुत सारी चीजें भी जो है हम खुद लेकर आ रहे हैं, ये हिंदी है, राजस्थान की पॉलिटी है, न्यू ज्योग्राफी है, है ना, रीजनिंग है, साइंस है, साइंस तो पढ़ाई रखी है, ये सब चीजें हम लेकर भी आ रहे हैं। तो हिंदी के अंदर देखो स्पष्ट टॉपिक दे रखे हैं आपको, संधि और संधि विच्छेद पढ़ना है, उपसर्ग प्रत्यय पढ़ने हैं, समस्त जो भी आपके समस्त पद, अच्छा तो समस्त पद का मतलब वही समास के बारे में आपको पढ़ना है, शब्द युग्मों के बारे में पढ़ना है, पर्यायवाची शब्द पढ़ने हैं, विलोम शब्द पढ़ने हैं, शुद्धि अशुद्धि के बारे में पढ़ना है, वाक्य अशुद्धि के बारे में, है ना, वाक्य को शुद्ध करिए, इसके अंदर क्या जो है व्याकरण के रूप में देखें तो कौन सी गलती है उसको निकालना सीखिए। तो ये चीजें अभी से आप पढ़ना शुरू कर दो तो आपका बहुत बेनिफिट हो जाएगा। इसके बाद ये रहा आपका इंग्लिश का पोर्शन। इंग्लिश में आपके कमी है, देख लो, अनसीन पैसेज आएगा, कॉमन एरर्स फाइंड आउट करनी है, सिनोनिम एंटोनिम्स और फ्रेज और फ्रेजेस एंड आइटम्स, ठीक है। तो ये फ्रेजेस एंड आइटम्स है, ये तो आपको डेली याद करनी पड़ेगी, सिनोनिम एंटोनिम्स आपको याद करने पड़ेंगे, पर्यायवाची शब्द विलोम शब्द याद करने पड़ेंगे। तो आज से अगर आप जो है धीरे धीरे पांच दस पांच दस याद करते चलोगे तो एक साल के अंदर या छह सात महीने में जब भी एग्जाम होगा तब तक आपके पास एक बहुत बड़ा हिंदी और इंग्लिश का जो है दिमाग के अंदर स्टोरेज हो जाएगा। तो उससे क्या होगा, फिर कैसा भी क्वेश्चन आएगा तो आप सेलेक्ट करके जो है सॉल्व कर पाओगे। अगर आपने जो है बाद में एक महीने दो महीने पहले ही पढ़ना शुरू किया है कैसे होगा? इसीलिए तो कहते हैं कि मेहनत मांगती है, सफलता जो है वो मेहनत मांगती है। उसका मतलब ही ये है कि आपको भर्ती आएगी उसके बाद नहीं पढ़ना है, भर्ती आने के छह सात महीने पहले से उसके प्रोसेस में लग जाना है। जब आप उसके प्रोसेस में लग जाएंगे, पेपर एनालिसिस करना आप सीखिए, नोट्स वगैरह बनाने का समय अब है, अब आप इस चीज को करिए। आप क्या करते हो, भर्ती आ गई, नोटिफिकेशन जारी, उसके बाद आप नोट्स बनाना शुरू कर रहे हो, तो नहीं होता है सिलेक्शन। दोस्तों हमारा तीन चार एग्जाम के अंदर सिलेक्शन हुआ तो ऐसे ही नहीं हुआ है, हमने उस एग्जाम के लिए जो है जैसे ही हमने क्वालिफिकेशन पूरी की उसके बाद से हम तैयारी में लग गए थे। ये नहीं सोचा था कि भर्ती कब आएगी, क्योंकि भर्ती तो आनी है भाई, आज नहीं तो कल भर्ती तो आए के रहेगी, ऐसा नहीं होगा कि बिल्कुल बंद हो जाएगी। समझ में आई बात? तो आपको तैयारी में लगे रहना है। फिर ये आपका पूरा रीजनिंग वाला पोर्शन है, ये टॉपिक वाइज है एकदम, इसमें गणित वाला पोर्शन भी है, वो बता देता हूँ। ये रहा, जैसे कि एवरेज है, रेशियो पढ़ना है, area and volume, percentage, simple compound interest, unitary method और प्रॉफिट एंड लॉस। ये पूरा पोर्शन मैंने अभी ही पढ़ाया है एलडीसी एग्जाम के लिए। अगर आप इन सबको जो है वीडियो वाइज देख लोगे, नोट्स बना लोगे तो इनफ है, कोई पढ़ने की जरूरत ही नहीं पड़ेगी। फिर कंप्यूटर के अंदर तीन ही टॉपिक है, characteristics of computer, computer organisations include RAM, ROM, file system, input device, computer software, relationship between hardware and software और ऑपरेटिंग सिस्टम्स के बारे में। फिर एमएस ऑफिस वगैरह इनके बारे में, एमएस एक्सेल है, सीट है, पावर पॉइंट है, इनकी ट्रिक्स वगैरह जो होती है, शॉर्टकट कीज होती है, वो सब याद कर लीजिए आप। समझ में आई बात? तो ये जो आपका पाठ्यक्रम है, इस पाठ्यक्रम के अनुसार आप अपनी तैयारी को शुरू करिए अब। और अगर आप इस पाठ्यक्रम के अनुसार तैयारी शुरू कर देंगे अभी से ही तो आपका निश्चित ही जो है सिलेक्शन भी होगा। तो पद मैंने बता दिए उन्नीस पद है, योग्यता आपको बता दी ग्रेजुएशन है, आयु आपको बता दिया 21 वर्ष है, ठीक है। सीईटी में कितने अंक चाहिए होंगे, तो सीईटी के अंदर आपके 40% कर दिया गया है, ठीक है। वैसे ऑफिशियल भी आ जाएगा तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, आप 40% मान लीजिए। पेपर पैटर्न आपको पूरा बता दिया, कौन कौन सी सब्जेक्ट है, पांच भाग है, पांचों भाग का वेटेज क्या है, कितने मार्क्स है, कितने नंबर का हर क्वेश्चन रहेगा, और syllabus भी पूरा का पूरा डिस्कस करके बता दिया है। अब आपको क्या करना है, तो देखो मैंने बता ही दिया, रीजनिंग के अंदर जिस टॉपिक को आप दिमाग से कर सकते हैं, जैसे अब जो है अल्फाबेट सीरीज वाले क्वेश्चन होते हैं, वहां आपको एबीसीडी याद होनी चाहिए, तो एबीसीडी के नंबरिंग आप जो है एक कॉपी में लिख लीजिए और याद कर लीजिए। फिर ट्रायंगल्स वगैरह में जो है आपको जो है उसके लिए tricks बताई जाती है, वो tricks आप जो है कॉपी के अंदर लिख लीजिए। यानी पांच से दस पेज के रीजनिंग के नोट्स बनेंगे, उसके बाद में सीधे क्वेश्चन प्रैक्टिस करिए। तो उसके लिए आप जो है मैंने बताई दिया एसएससी के क्वेश्चन पेपर सॉल्व करो, या फिर राजस्थान के अंदर जैसे आपका patwari का जो एग्जाम पहले भी होता था उसमें भी रीजनिंग आती थी, या अन्य एग्जाम जहां कहीं भी रीजनिंग आती है आप उन पेपर्स को निकालिए और उन पेपर के अंदर से क्वेश्चन सॉल्व करिए। या फिर इसके अलावा बहुत सारी अलग अलग मार्केट्स के अंदर बुक अवेलेबल है, उन बुक को लेकर के आइए। रेलवे के एग्जाम होते हैं उनके अंदर भी मैथ्स रीजनिंग आती है, तो उनको आप तैयार कर सकते हैं। समझ में आई बात? तो आपको जो है तैयारी करनी पड़ेगी, मतलब आप ये नहीं सोचें कि अब जो है ना हमारे पास समय है खूब, नहीं। अगर देखो स्पष्टीकरण हो चुका है कि भर्ती आएगी, इसका मतलब वो भर्ती अब एक साल में आए, दो साल में आए, तीन साल में आए, हमें तो लग कर रहना है, तब तो आप चयनित होंगे। और अगर आपने ये मान लिया है कि हार हो जाएगी, क्या पता होना है तो कभी भर्ती आएगी तो आएगी, वरना देख लेंगे जब आएगी तब न, ये तो सरकार यूं ही है, कोई भर्तियां नहीं आने वाली। देखो ऐसा नहीं हो सकता। हर साल जब भी बजट घोषित होता है इसी प्रकार का हर बार माहौल बनता है कि नहीं है भर्तियां, कुछ नहीं है, वो नहीं है, फिर हर बार आती है। तो भाई भर्ती आ रही है तभी तो कुछ लोग भी सिलेक्ट हो रहे हैं, और जो लोग सिलेक्ट हो रहे हैं वो लोग फिर जो है आगे अपनी सफलताओं का शोर मचा रहे हैं, और जो लोग चयनित नहीं हो रहे वो लोग फिर दूसरों को दोष दे रहे हैं। देखिए होता है, सभी चीजों से डिमोटिवेट होते हैं, हम भी होते हैं डिमोटिवेट कई बार, लेकिन अब क्या कर सकते हैं, हम उन परिस्थितियों के अनुसार बन जावे। हमें हमेशा यही करना है कि या तो बदल जाओ वक्त के साथ, या फिर वक्त बदलना सीख जाओ। इन मजबूरियों को कोसने से क्या हो जाएगा, हर हाल में चलना सीख जाओ, हर हाल में चलना सीख जाओ। और मान लिया तो हार है, ठान लिया तो जीत है, मान लिया तो हार है, ठान लिया तो जीत है, ये हमेशा याद रखो। और इन्हीं लाइनों के साथ में आज का जो है ये वीडियो समाप्त होता है। और आप लोगों को अगर किसी प्रकार का और कोई डाउट है तो बता दीजिएगा, बाकी पूरा बता दिया है, सब कुछ बता दिया है। अब जैसे ही फॉर्म आएगा आपको फॉर्म फिल करना है और तैयारी में लगे रहना है। एग्जाम होगा, सिलेक्शन हो जाएगा, नोटिफिकेशन आपका जो पीडीएफ आएगी उसमें रोल नंबर होगा, आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा और सीधी ज्वाइनिंग होती है। ठीक, धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।